उद्यमिता विकास होता क्या है और एक उद्यमी में वो कौन से पंद्रह गुण होते हैं जो उसे एक अच्छा उद्यमी बनाते हैं। ये जानकारी प्राप्त करने के बाद आइए हम ये जानने की कोशिश करते हैं कि उद्यमिता विकास कार्यक्रम क्यों आवश्यक है, ठीक है, या हम कह सकते हैं उद्यमिता विकास योजनाएँ क्या कार्य करती हैं, उनके क्या कार्य हैं। सबसे बड़ी बात, अभी तक हमने पढ़ा कि उद्यमी क्यों इम्पोर्टेंट हैं या क्यों आवश्यक है। जैसे कि अभी तक आप सब लोगों ने जाना है कि एक उद्यमी जो होता है वो क्या करता है, न कि केवल स्वरोजगार, स्वतः के लिए रोजगार है ना प्राप्त करता है, बल्कि साथ-साथ अपने अलावा ऐसे कई लोग हैं जिनको वो रोजगार प्रदान करता है और उनको जीविकोपार्जन के लिए जो है एक आय की व्यवस्था करता है। तो अगर हम देखें तो ये जो उद्यमी होते हैं ये किसी समाज के लिए उसकी समाज की स्थितियों को, अलग-अलग स्थितियों को आर्थिक स्थिति के साथ-साथ सुधारने का कार्य करते हैं। तो ये जो उद्यमी होते हैं, हम कह सकते हैं किसी भी राष्ट्र के निर्माण में एक सबसे महत्वपूर्ण जो कार्य करते हैं। उद्यमी जो है किसी भी राष्ट्र के लिए एक ऑक्सीजन की तरह कार्य करते हैं, एक जीवन दायिनी की तरह कार्य करते हैं। किसी भी राष्ट्र के लिए आर्थिक स्थिति सबसे इम्पोर्टेंट होती है, सबसे महत्वपूर्ण होती है, क्योंकि कोई भी जो राष्ट्र है उसकी आर्थिक स्थिति ही बताती है कि वो कितना मजबूत है। अगर हम बात करें अंडर डेवलप्ड कंट्रीज या डेवलपिंग कंट्रीज, मतलब वे देश जो अभी जो है विकास कर रहे हैं या विकास करने की प्रक्रिया में है, वे जो देश हैं उनकी स्थिति में अगर हम देखें, जैसे कि हमारा भारत है वो डेवलपिंग कंट्री के अंदर आता है, तो यहाँ पर अभी लोगों को रोजगार की आवश्यकता है। एक बहुत बड़ा समुदाय जो है या परसेंटेज ऑफ ह्यूमन बीइंग हम कह सकते हैं अनएम्प्लॉयड है, यानी जिसे, जिसके पास रोजगार नहीं है तो या नहीं था हम कह सकते हैं। अब इन उद्यमियों के आने से नए-नए स्टार्टअप चालू हुए और इन लोगों की वजह से लोगों को रोजगार मिलना प्रारंभ हुआ। अब क्या है, उस परसेंटेज में जो अनएम्प्लॉयड ह्यूमन बीइंग्स थे या अनएम्प्लॉयड लोग थे या बेरोजगार लोग थे, उनकी मात्रा में या उनके परसेंटेज में काफ़ी बड़ी कमी आई है। क्यों? क्योंकि ये जो उद्यमी हैं इनके विकसित होने से क्या हुआ है कि लोगों को रोजगार मिलना प्रारंभ हुआ है।
उद्यमी जो होते हैं वो पूंजी भी एकत्रित करते हैं, रोजगार भी प्रदान करते हैं और साथ-साथ क्या करते हैं, वो देश की आर्थिक स्थिति को भी मजबूत करते हैं। ये न केवल किसी भी इंडस्ट्री या मैन्युफैक्चरिंग यूनिट को उस की स्थापना करते हैं, उनका संचालन करते हैं, उन पर नियंत्रण रखते हैं, बल्कि साथ-साथ उसके विकास एवं विस्तार में भी कार्य करते हैं। और ये विकास एवं विस्तार केवल उनकी यूनिट तक ही नहीं रुकता या उस इंडस्ट्री तक या उस मैन्युफैक्चरिंग यूनिट तक ही नहीं रुकता। वो जो विकास एवं विस्तार है कहाँ तक चलता है? हर किसी की प्रगति से जुड़ा हुआ है। कैसे? उस इंडस्ट्री से जितने लोग जुड़े हैं उनकी प्रगति से भी जुड़ा है, और क्योंकि वो इंडस्ट्री इस देश का पार्ट है, मान लो हम अपने देश की बात कर रहे हैं तो हमारे यहाँ की जितने भी उद्यमी काम कर रहे हैं या कार्यरत हैं वो क्या करेंगे, अगर कोई भी प्रॉफिट गेन करते हैं, व्यावसायिक तौर पर अपनी एक मजबूत स्थिति बनाते हैं मार्केट में, तो वो केवल खुद को ही इकोनॉमिकली या आर्थिक रूप से मजबूत नहीं कर रहे हैं, साथ ही साथ वो क्या कर रहे हैं, देश को भी आर्थिक रूप से मजबूत कर रहे हैं। तो अगर हम ये कहें कि उद्यमी जो हैं इनका विकास होना बहुत महत्वपूर्ण है तो ये गलत नहीं होगा। और सबसे इम्पोर्टेंट काम इनका एक ये भी होता है कि ये न केवल खुद का विकास करते हैं, साथ ही साथ उन नए उद्यमियों का चयन भी करते हैं जो भविष्य के लिए उन अपनी ही नहीं साथ साथ देश की भी आर्थिक प्रगति में योगदान दें। ये उनको प्रेरित करते हैं, उनके लिए एक गॉड फादर या लीडर के रूप में अपने आप को प्रस्तुत करते हैं या अपना उनका मार्गदर्शन करते हैं, हम कह सकते हैं, जिससे कि वो अपना कार्य तो कर रहे हैं लेकिन भविष्य के लिए एक अच्छा उद्यमी भी प्रस्तुत करने की तैयारी करते रहते हैं। आइए कुछ बिंदुओं के माध्यम से जानते हैं कि जो उद्यमी विकास योजनाएं किन कारणों से या किस ढंग से आर्थिक प्रगति में सहायता करती हैं। कुछ कारण आपकी स्क्रीन पर इस तरह प्रदर्शित किए गए हैं। पहला लिखता है रोजगार। जैसे कि मैं अभी तक कहती आई हूँ कि ये जो उद्यमी होते हैं ये रोजगार प्रदान करते हैं सभी लोगों को, उनके लिए सारे लोग एक समान हैं। ठीक है, अब कोई इंडस्ट्री चालू हुई या डेवलप हुई है, शुरू हुई है, उसमें अलग-अलग लेवल पे अलग-अलग एम्प्लॉय की ज़रूरत है या हम कह सकते हैं कर्मचारी की ज़रूरत है। तो जो व्यक्ति जिस पोस्ट को होल्ड करने लायक है या जिस पद के लायक है, उसकी क्वालिफिकेशन, उसका वर्क एक्सपीरियंस, वो उस तरफ आगे बढ़ जाएगा। तो रोजगार प्रदान करना ये इनका पहला उद्देश्य है, या ये रोजगार प्रदान करके उन व्यक्तियों की आर्थिक स्थिति सुधारने में हेल्प करते हैं या मदद करते हैं। दूसरा बिंदु कहता है कि स्थानीय साधनों का उपयोग, यूज ऑफ लोकल रिसोर्सेज। बिल्कुल सही बात है कि जब कोई व्यक्ति या कोई, जब कोई उद्यमी एक उद्यम की स्थापना करता है तो वह सबसे पहले यह चाहता है कि अपने आसपास जितने भी संसाधन उपलब्ध हैं उन्हीं का उपयोग किया जाए, है ना। इससे दो चीज़ें होंगी, जो अननेसेसरी एक्सपेंसेस होंगे वो बच जाएंगे, है ना। जो अननेसेसरी एक्सपेंसेस मतलब जो खर्च, जो व्यर्थ खर्च हैं, हम महंग, ज़्यादा कीमतों पर महंगी वस्तुओं को बाहर से मंगवाएं, इससे बेहतर है हमारे पास जो उपलब्ध संसाधन है हम उसका उपयोग करें। साथ ही साथ अगर हम उन वस्तुओं का उपयोग करते हैं तो हम क्या कर रहे हैं, हम जिनसे वो वस्तुएं खरीद रहे हैं हम उनकी आय बढ़ा रहे हैं, है ना, उनको भी एक प्रकार का रोजगार दे रहे हैं, क्योंकि हम बाहर से मंगाएंगे तो हम फंड किसको ट्रांसफर करेंगे, बाहर के व्यक्तियों को। लेकिन यही अगर हम अपने पास के एरिया के किसी व्यक्ति से लेते हैं वही चीज़ को, तो हम क्या कर रहे हैं, उन रिसोर्सेज के लिए या उन संसाधनों के लिए हम किसको पे करेंगे, हम, हम अपने लोकल एरिया के जो लोग हैं उनको पे करेंगे। तो इस तरीके से हम उनकी भी आय बढ़ा रहे हैं। साथ ही साथ हम क्या कर रहे हैं, तीसरी चीज़ हम ये कर रहे हैं कि एक उद्यमी ये सिखाता है कि लिमिटेड रिसोर्सेज में कितनी अच्छी तरीके से अपने टारगेट को अचीव किया जा सके। मतलब जो लिमिटेड संसाधन हैं उसमें कितना अच्छे से उसका उपयोग किया जा सके और उससे जो आउटपुट है या अंतिम उत्पाद है उसको कितने अच्छे तरीके से निकाल करके जो हमारा उद्देश्य है उसकी पूर्ति की जा सके। तो ये दूसरा जो तरीका है जो कि मदद करता है आर्थिक प्रगति में। तीसरा बिंदु कहता है कि उद्यमिता के गुणों का विकास, डेवलपमेंट ऑफ ENTREPRENEURSHIP क्वालिटीज। बिल्कुल सही बात है कि ये जो एंटरप्रेन्योर होते हैं ये भविष्य में आने वाले एंटरप्रेन्योर्स को क्या करते हैं, तैयार करते हैं, रेडी करते हैं। कैसे करते हैं मैडम? सबसे बड़ा सवाल तो ये है कि मैम ये लोग ऐसा कैसे करते हैं। बिल्कुल ये लोगों को ट्रेनिंग देते हैं। ट्रेनिंग कैसे देते हैं? उनको मोटिवेट करते हैं, ठीक है, अलग-अलग तरह की परीक्षाएं लेते हैं, उनको चयन करते हैं। जो गुण हैं एक एंटरप्रेन्योर में, जो गुण होने चाहिए, जिन पंद्रह गुणों की चर्चा हमने की थी, वो गुणों को खोज के निकालते हैं और एक अच्छे खासे समूह में से मान लो तीस बच्चों का समूह लिया है या तीस आगामी एंटरप्रेन्योर कैंडिडेट्स लिए हैं, उनमें से जो बेहतर हैं उनका चुनाव करते हैं और उनको फिर प्रॉपर ट्रेनिंग के बाद उनको तैयार करते हैं कि आगे आने वाले एंटरप्रेन्योर ये हो सकते हैं या आगे आने वाले उद्यमी ये हो सकते हैं। इस तरीके से ये क्या करते हैं कि उद्यमिता के गुणों का विकास करते हैं। फिर बात आती है कि परियोजना व उत्पाद के चयन में सहायक, helpful in selection of project and products. बिल्कुल सही बात है कि कौन सा प्रोजेक्ट लॉन्ग टर्म तक या ज़्यादा दिनों तक चल सकता है और कौन से प्रोजेक्ट या उत्पाद में हमको जो रिसोर्सेज हैं या संसाधन हैं हमारे पास उपलब्ध हैं, साथ ही साथ कौन से ऐसे संसाधन हैं जो हमें आसानी से उपलब्ध हो सकते हैं, इसका चयन करना बहुत ज़रूरी है। मान लीजिए एक एग्जाम्पल लेते हैं, एक उद्यमी ने ऐसा व्यवसाय शुरू किया जिसके लिए उसे कच्चा माल और साथ ही साथ जो मशीनरी की स्थापना चाहिए करनी है वो बहुत ही महँगी मिल रही है, तो इसमें उसको क्या चीज़ का नुकसान हो रहा है? फाइनेंशियल लॉस का। क्योंकि देखिए किसी भी उद्यम की स्थापना में एक पहली बात रिस्क की होती है, है ना। हम बहुत बड़ा अमाउंट जो है, ज़रूरत से ज़्यादा बड़ा अमाउंट क्या है इन्वेस्ट कर देंगे, तो अगर जो रिस्क हमने लिया है अगर पॉजिटिव ना हो करके नेगेटिव हो जाए, मतलब हमने रिस्क लिया, एक उद्यम स्टार्ट किया, एक इंडस्ट्री स्टार्ट की, वो अब नहीं चल रही है, ये लॉस में गया, ठीक है, वो नहीं चल रही है, तो इस स्थिति में क्या होगा, वो सारा इन्वेस्टमेंट फेल हो जाएगा, है ना। तो इसी चीज़ का चयन करना रहता है कि हम जिस एरिया में उस उद्यम का प्रारंभ करना चाह रहे हैं, क्या वो उद्यम उस एरिया में चलेगा, वहाँ से हमें कौन-कौन से संसाधन प्राप्त हो सकते हैं, है ना, कम कीमतों पर। तो मेन इंपॉर्टेंट अगर हम बात देखें तो मैनेजमेंट, मैनेजमेंट हमेशा यही सिखाता है कि ऑप्टिमल यूज ऑफ रिसोर्सेज। तो ये लोग उसी मैनेजमेंट रूल को फॉलो करते हैं कि जो संसाधन अपने पास उपलब्ध है सबसे पहले उन संसाधनों का अच्छे तरीके से उपयोग करना या उसको उपयोग में लाना। इसके बाद हम अगली एक पॉइंट है उसकी चर्चा करते हैं जो कहता है कि पूंजी का विकास करना। ठीक है, ये पूंजी का विकास करना बहुत ज़रूरी, क्योंकि देखिए हमने इन्वेस्टमेंट कर दिया एज ए उद्यमी पहले, ठीक है, अब वो कहाँ से भी किया, अरेंज करके कर दिया, लेकिन वर्किंग कैपिटल तो लगता रहेगा ना। वर्किंग कैपिटल मैंने आप लोग को समझाया है क्या होता है कि एक इंडस्ट्री स्थापित कर दी, मैन्युफैक्चरिंग यूनिट लगा दिया, अब मैन्युफैक्चरिंग यूनिट में रोज के अपने नए खर्च हैं, तो उसमें जो फंड लगने लग, वाला है वो वर्किंग कैपिटल है, ठीक है। तो पूंजी का विकास करना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये इंडस्ट्री केवल एक बार इन्वेस्टमेंट प्लान करने से नहीं चलेगी। एक क्या एक बार विनियोग कर दिया किसी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट में तो क्या वो निरंतर चलती रहेगी? अब उसमें कोई खर्च नहीं है? नहीं, हमेशा खर्च है, बहुत सारे खर्च लगे रहते हैं।
मशीनों की सर्विसिंग है, फिर कच्चा माल प्राप्त करना है, फिर उसके बाद बिजली का खर्चा है, लैंड अगर रेंट पे है, लीज पे है तो उसको देना है, एम्प्लॉयज़ यानी कर्मचारी जो लगे हुए हैं उनको हर महीने सैलरी देना है, वेतन देना है, ठीक है, और भी इत्यादि बहुत सारे खर्च हैं जो लगे रहते हैं। तो यहाँ पे पूंजी का विकास करना इम्पोर्टेंट है। तो ये जो पूंजी है उसका किस तरीके से विकास किया जाए और इस, उस पूंजी का कहाँ सही इस्तेमाल किया जाए, एक उद्यमी को अच्छी तरीके से आता है। अगली बात आती है कि परियोजनाओं में सहायक फॉर्मुलेशन ऑफ प्रोजेक्ट्स। बिल्कुल सही बात है कि ये विभिन्न परियोजनाओं में सहायक है। ये न केवल आ, अपने स्टार्टअप्स को आ, मदद करते हैं या अपने द्वारा जो इंडस्ट्रीज शुरू की गई है या आ, अपने द्वारा जो मैन्युफैक्चरिंग यूनिट शुरू की गई है केवल उनके लिए कार्य करते हैं, बल्कि ये और भी विभिन्न प्रोजेक्ट्स में जो अपनी पूंजी के द्वारा उनको मदद करते हैं कि वो भी तैयार हों, साथ ही साथ वो न केवल अपना भी विकास करें, साथ ही साथ देश का भी आर्थिक विकास करें। फिर बात आती है कि संतुलित क्षेत्रीय विकास, बैलेंस रीजनल ग्रोथ। तो यहाँ पे बात आती है कि जिस एरिया में वो स्थापित हुआ है, क्या इंडस्ट्री या मैन्युफैक्चरिंग यूनिट उद्यमी ने स्थापित किया है, तो सबसे ज़्यादा उनके तरफ इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है, क्योंकि वही इनके लिए सोसाइटी है, है ना। तो उनकी और इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि कितनी उनको मदद कर सके, किस प्रकार से उनकी मदद कर सके। अलग-अलग तरीके से उनकी मदद कर सकते हैं, उनको रोज़ रोज़गार दे करके मदद कर सकते हैं, उनसे कच्चा माल लेकर के उनकी मदद कर सकते हैं, अपनी जो सामाजिक जिम्मेदारियां हैं अलग-अलग उनको पूरा करके उनकी मदद कर सकते हैं। और इस तरीके से वो अपने सन, जो क्षेत्रीय विकास है उसका संतुलन हमेशा बनाए रख सकते हैं। अगली बात आती है कि औद्योगिक गंदी बस्तियों को हटाने में सहायक। ये जो है ये क्या हेल्प करते हैं कि जो गंदी बस्तियां हैं उनको हटाने में सहायक करते हैं। मैम कैसे हेल्प करते हैं? भाई देखिए वो क्या करते हैं, वहाँ से लैंड परचेज करते हैं, ठीक है। उन स्लम एरियाज के लोगों को क्या करते हैं, रोजगार दे दिया। अब जब उनको रोजगार दिया तो वो क्या करते हैं, अपने इंडस्ट्री के आसपास ही, आप लोगों ने सुना होगा जब ये बड़ी-बड़ी इंडस्ट्रीज या मैन्युफैक्चरिंग यूनिट बनती हैं तो वो लोग क्वार्टर्स भी बनाते हैं अपने किन के लिए, कर्मचारियों के लिए। अब उनको रहने के लिए क्वार्टर्स भी दे दिया, तो इस तरीके से क्या हुआ, उन स्लम एरिया के लोगों को या उन गंदी बस्तियों के ए, ए, लोगों को रोजगार मिला, रहने के लिए एक अलग से अच्छी जगह भी मिली, है ना, और साथ साथ एक अच्छा आय भी मिला जिससे कि उनका जीवन जो है अच्छी तरीके से चल सके। तो इस तरीके से ये जो औद्योगिक विकास है वो गंदी बस्तियों के हटाने में सहायक है।
ठीक है, फिर बात आती है कि उपक्रम की स्थापना में सहायक, helpful in setting of an enterprise. ये जो हैं केवल अपने ही उपक्रम के बारे में नहीं सोचते हैं, साथ ही साथ बहुत सारे उपक्रम को ये आर्थिक मदद करते हैं ताकि उनका भी विकास हो सके। और कहीं ना कहीं ये जो उपक्रम होते हैं एक दूसरे से जुड़े होते हैं, साथ ही साथ इनका विकास, आर्थिक विकास, सामाजिक विकास, ये सब एक दूसरे से जुड़ा होता है। फिर आती है जीवन स्तर में सुधार, improvement in standard of living. बिल्कुल सही बात है, अगर जो लोग पहले बेरोजगार थे, उनकी आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं थी, तो उनका लिविंग स्टैंडर्ड भी अच्छा नहीं होगा। लिविंग स्टैंडर्ड मतलब जीवन स्तर, ठीक है। अभी उनको क्या मिल गया, रोजगार मिल गया। अब जिनको रोजगार मिल रहा है उनकी आय अच्छी हो गई, तो उनका जीवन स्तर भी अपने आप सुधर जाएगा, है ना। तो ये क्या करते हैं, लोगों के जीवन स्तर में सुधार का कार्य करते हैं। फिर बात आती है नए बाजारों की खोज, डिस्कवरिंग न्यू मार्केट। क्योंकि ये लोग न प्रवर्तक होते हैं, इनोवेटिव होते हैं, थिंकर होते हैं, ये लोग क्या करते हैं, कुछ ना कुछ नया सोचते रहते हैं, नए मार्केट रिसर्च करते रहते हैं कि मार्केट में क्या नया हम कर सकते हैं या नई डिमांड क्या है मार्केट की। तो इस बिंदु से ये स्पष्ट होता है कि ये जो उद्यमी होते हैं इनका विकसित होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हमेशा ये नए नए मार्केट की खोज करते हैं और मार्केट में नई चीज़ों को उपलब्ध कराते हैं और उनके लिए जो मांग है उसको क्या करते हैं, जगाते हैं या जागृत करते हैं लोगों को कि इन चीज़ों को वो खरीदे या इन चीज़ों से उनको ये बेनिफिट्स या फ़ायदे हो सकते हैं। फिर अगला बिंदु आता है, कहता है सामाजिक तनाव में कमी, रिड्यूसिंग सोशल टेंशन्स। बिल्कुल सही बात है। अब सोशल टेंशन क्यों होता है, सामाजिक तनाव क्यों है? क्योंकि लोगों के जीवन स्तर में भिन्नता है, कोई गरीब है, कोई बहुत गरीब है, किस कोई बहुत अमीर है, कोई मध्यम वर्गीय है। तो अब क्या हो रहा है, उनके बीच जो ये क्या कहते हैं, आर्थिक असमानता है, है ना, इसकी वजह से सामाजिक तनाव होता है। तो ये जो उद्यमी है, विकसित उद्यमी या विकासशील उद्यमी या उद्यमी का विकास करने से क्या होता है, ये इस सामाजिक तनाव को कम करने में मदद करती हैं, क्योंकि ये लोगों को रोजगार देती हैं और उनके आय में वृद्धि होने की वजह से उनके जीवन स्तर में भी सुधार आता है, जिससे कि सामाजिक तनाव में अपने आप कमी आ जाती है। अगला बिंदु कहता है आर्थिक स्वतंत्रता, इकोनॉमिक इंडिपेंडेंस। देखिए मैंने आपको बताया है कि अपने पैरों पे खड़े रहना, मतलब not like this कि मैं अपने पैरों पे खड़ी हूँ, ठीक है, ठीक, ये भी सही है कि मैं अपने पैरों पे खड़ी, लेकिन जब मैं आ, या कोई ह्यूमन बीइंग खुद अपने एक्सपेंसेस बियर करने लग जाएगा, खुद अपने खर्चे उठाने लग जाएगा, उसकी आर्थिक स्थिति इतनी मजबूत हो जाएगी, उसकी इकोनॉमिकल कंडीशन, कि उसके पास इतना पैसा है कि वो अपने एक्सपेंसेस को खुद ले सके, तो वो अपने पैरों पे खड़ा हो जाएगा। वही बात यहाँ कह रही है कि आर्थिक स्वतंत्रता, लोग आर्थिक स्वतंत्र कब होंगे? जब क्या उनके पास रोजगार होगा, है ना, उनके पास एक अच्छे आय के साधन होंगे। तो इन उद्यमियों का विकास होना बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये आर्थिक स्वतंत्रता भी देते हैं। अगला बिंदु है सूचना प्रदान करना, प्रोवाइडिंग इंफॉर्मेशन। बिल्कुल ये एक बहुत अच्छे मार्केट रिसर्चर होते हैं, ये उद्यमियों का विकास भी करते हैं और एक बहुत अच्छे क्या है इंफॉर्मेशन देने वाले भी होते हैं या सूचना प्रदान करने वाले होते हैं, क्योंकि वो निरंतर मार्केट का क्या करते रहते हैं, रिसर्च करते रहते हैं। तो मार्केट में क्या डिमांड है, अब कस्टमर्स की क्या नीड है, मार्केट में चेंजेस कब तक आ सकते हैं, किस प्रकार के चेंजेस आ सकते हैं, तो इस प्रकार की सूचनाएँ ये क्या करते हैं, उद्यमी देते हैं। तो बच्चों इन कुछ बिंदुओं के माध्यम से हमने जाना है कि उद्यमी विकास कार्यक्रम क्यों आवश्यक है या इन उद्यमियों के क्या कार्य होते हैं। आइए अब हम देखते हैं कि उद्यमिता विकास कार्यक्रमों के क्या उद्देश्य हैं। कुछ उद्देश्य आपकी स्क्रीन पर इस प्रकार है। पहला उद्देश्य कहता है कि भावी उद्यमियों की पहचान करना तथा उन्हें प्रशिक्षण देना। ठीक है, ये मैंने आपसे पहले भी डिस्कस किया है कि इन फ्यूचर जो भी उद्यमी आने वाले हैं उनको पहचानना कि इनमें वो सारे पंद्रह गुण हैं, उसके अलावा भी बहुत सारे गुण हो सकते हैं, लेकिन जो कॉमनली पंद्रह गुण हमने डिस्कस किए हैं वो गुण इनमें हैं और इनको प्रशिक्षण देने से वो और निखर के आएँगे। तो पहला इनका कार्य ये यही होता है, इनके कार्यक्रम का यही उद्देश्य होता है कि भविष्य में जो उद्यमी आने वाले हैं उनकी पहचान करना और उनको प्रशिक्षण देना। दूसरा है उद्यमिता विकास कार्यक्रमों में प्रतिभागियों में जरूरी ज्ञान एवं योग्यताओं का विकास करना। तो जिस ज्ञान की आवश्यकता है, जिस प्रकार के ज्ञान की आवश्यकता है, जिस प्रकार की योग्यताओं की आवश्यकता है, उनका भी साथ ही साथ इनमें विकास और विस्तार करना। फिर आधारभूत प्रबंधकीय ज्ञान देना। देखिए मैनेजमेंट का ज्ञान होना बहुत ज़रूरी है क्योंकि एक उद्यमी वह व्यक्ति होता है जो ओवरऑल बहुत सारी चीज़ों को मैनेज करता है। तो मैनेजमेंट का पता होना तो यानी प्रबंध किस तरीके से किया जाए या आ, इन चीज़ों का प्रबंधन कैसे होगा, इसकी जानकारी, इसका ज्ञान, इसकी शिक्षा उनको होना बहुत ज़रूरी है। ठीक है, फिर बात आती है प्रशिक्षण पश्चात आवश्यक सहयोग एवं सहायता प्रदान करना। अब प्रशिक्षण हो गया, यहीं पे इनका काम खत्म नहीं होता, उसके बाद इनका काम फिर से शुरू होता है कि इनको किस प्रकार सहयोग और सहायता प्रदान कर सके। क्योंकि देखिए फाइनेंशियली क्या है, सब उतने मजबूत नहीं होते। अब मनुष्य को ज्ञान है, मान लीजिए एज ए मैं स्टूडेंट हूँ, ठीक है, मैंने मैनेजमेंट का पढ़ाई की पढ़ाई कर ली, ठीक है, और अब मुझे ज्ञान हो गया है कि कैसे एक उद्यम स्टार्ट कर सकते हैं, मैं एंटरप्रेन्योर चलाने लायक हूँ, मेरी सारी क्वालिटी है, लेकिन मैं उतनी फाइनेंशियली स्ट्रांग नहीं हूँ, तो क्या मैं उसको अपन जो अपनी क्वालिटीज़ हैं उनका उपयोग कर सकती हूँ, या जो गुण मुझमें हैं क्या मैं उसका उपयोग कर सकती हूँ? नहीं, मुझे किसी प्रोत्साहक की आवश्यकता होगी या एक, एक ऐसे व्यक्ति की आवश्यकता होगी जो मेरे इन गुणों को सही तरीके से इस्तेमाल कर सके और उसे इस्तेमाल होने में मेरी मदद कर सके। तो ये जो लोग होते हैं, प्रशिक्षण देने के बाद उनको सहायता और सहयोग करते हैं कि जो नए उद्यमी उन्होंने खोजे हैं वो अपना नया उद्यम प्रारंभ कर सके और जिस उद्देश्य के लिए ये कार्य शुरू हुआ है वो उद्देश्य तक वो पहुँच सके। अगला जो इनका उद्देश्य होता है कि परियोजनाओं से संबंधित पर्यावरण का विश्लेषण करना। तो जितनी भी विभिन्न परियोजनाएँ आती हैं उसमें अलग-अलग पर्यावरण से संबंधित बातों का विश्लेषण करना, फिर कार्यक्रमों को लागू करने के लिए योजना तैयार करना, सरकारी सहायता, सब्सिडी और प्रेरणाओं का पता लगाना, नए उद्यमिता अवसरों का विकास करना, फिर स्वरोजगार की भावना जागृत करना, जैसे कि मैंने पहले भी डिस्कस किया है, आपके साथ पहले भी डिस्कस किया है कि ये लोग खुद का तो रोजगार प्रदान करते हैं लेकिन साथ-साथ कई लोगों को रोजगार देते हैं। तो इस तरह की भावना का विकास करना, उद्यमियों में सामाजिक उत्तरदायित्व की भावना जागृत करना, ग्रामीण एवं पिछड़े क्षेत्र में आ, उन क्षेत्रों को अधिक विकसित करना, क्योंकि उन क्षेत्रों में जो विकास का कार्य ज़्यादा हो सकता है और वहाँ पे ऐसी क्षेत्र भी बनते हैं, या हम कह सकते हैं वहाँ पे ऐसे मौके भी आते हैं या ऐसी स्थितियाँ भी होती हैं जिनका उपयोग करके हम उन एरिया को या उन ग्रामीण क्षेत्रों को, रूरल एरियाज को हम क्या कर सकते हैं, डेवलप कर सकते हैं। फिर सामान्य आर्थिक विकास में सहायता करना, उद्यमियों की प्रबंधकीय क्षमता का विकास व सुधार करना। तो इनमें जो प्रबंधकीय क्वालिटीज़ हैं उनको क्या करना है, उनका विकास करना है एवं सुधार करना है। तो ये जो कुछ उद्देश्य होते हैं उद्यमिता विकास कार्यक्रमों के उद्देश्य होते हैं, और इन्हीं उद्देश्यों की पूर्ति के लिए वह अलग-अलग कार्यक्रम चलाते हैं, अलग-अलग ट्रेनिंग प्रोग्राम्स तैयार करते हैं और इन जो भावी उद्यमी हैं उनको क्या करते हैं, उनको सहयोग प्रदान करते हैं, उनकी सहायता करते हैं कि इन फ्यूचर या भविष्य में वो एक अच्छे उद्यमी बने तथा वह अपनी ही नहीं बल्कि सामाजिक तथा देश की आर्थिक समस्याओं को दूर करने में मदद कर सके और देश के नौजवानों को इतना सबल बना सके कि जो भी परिस्थितियां आती हैं उससे वो लड़ सके और उनका सामना वो कर सके।
आइए अब हम देखते हैं, एक छोटा सा बिंदु आता है जो कि आपके पाठ्यपुस्तक में दिया हुआ है, जिसका नाम है कि उद्यमिता विकास कार्यक्रम की प्रासंगिकता, यानी रिलेवेंस ऑफ ईडीपीएस कितना रिलेवेंट है, मतलब कहाँ तक सही है कहने का मतलब ये, अगर आप थोड़ा सा अपने दिमाग पर जोर देंगे तो इसकी जो प्रासंगिकता है आपको समझ में आ जाएगी। देखिए, चाहे वो डेवलपिंग कंट्री हो यानी विकासशील देश है ना, और चाहे वो अंडर डेवलप्ड कंट्री हो जिस जो अभी भी डेवलप कर रहा है, जो डेवलप नहीं हुआ है, तो दोनों तरह के जो देश हैं उनमें जो उद्यमिता विकास कार्यक्रम है उनका होना बहुत ज़रूरी। इसके बहुत सारे महत्व हमने आपको अभी तक बताए हैं या हमने साथ में चर्चा भी किए हैं। तो अगर हम कहें तो उद्यमिता विकास कार्यक्रम जो है ओवरऑल एक ऐसा आ, कार्य है जो देश को ही नहीं बल्कि देश में जितने लोग हैं उन सबको एक मजबूत स्थिति में पहुंचाने का कार्य करता है। अब ये रिलेवेंट कितना है, कितना सही है, क्योंकि अगर हम देखें जितने भी विकसित देश हैं उनके विकास में कहीं ना कहीं इन उद्यमियों का ही हाथ है, क्योंकि अगर व्यवसायी नहीं होंगे तो व्यवसाय नहीं होगा, और व्यवसाय नहीं होगा तो नेशनल या इंटरनेशनल है ना, राष्ट्रीय या अंतर्राष्ट्रीय तौर पे किस तरीके से कोई भी देश जो है वो आगे बढ़ेगा या विकसित करेगा, सबसे बड़ा सवाल ये है। क्योंकि किसी भी देश के विकास में उसकी आर्थिक व्यवस्था बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। तो आर्थिक व्यवस्था क्या किसी एक उद्यमी या केवल किसी एक व्यक्ति पर निर्भर करती है? नहीं, किसी भी देश की जो आर्थिक व्यवस्था होती है वो उसके ओवरऑल पॉपुलेशन पे डिपेंड करती है, या जो जनसंख्या वहाँ पे है उनकी आर्थिक स्थिति पर डिपेंड करती है, और साथ ही साथ उनके वजह से जो होने वाला विकास है देश में, है ना, उन पर डिपेंड करती है। मैम कौन-कौन से विकास हो सकते हैं, सबसे बड़ा सवाल ये भी आप पूछ सकते हैं। भाई आज आप देख रहे हैं पहले की तुलना में हमारा देश काफ़ी विकसित हो चुका है। आप चाहे न्यूक्लियर पावर्स में देख लें, चाहे टेक्निकली देख लें, या आप देखें कि लोगों के जीवन स्तर में कितना सुधार आया है, लोगों को रोज़गार भी मिल चुके हैं, है ना। तो हर तरीके से जो हमारा देश है वो विकासशील होने के साथ साथ अब विकसित होने के कगार पर पहुंच चुका है। हालांकि कुछ समय और लगेगा इसमें, लेकिन फिर भी वो सारे कार्यक्रम, वो सारे कार्य इन उद्यमियों द्वारा किए जा रहे हैं, वो पूरा सपोर्ट इन उद्यमियों द्वारा हमारे देश की सरकार को, हमारे देश के लोगों को किया जा रहा है कि हमारे देश की जो आर्थिक स्थिति है या हमारा देश जो है वो एक मजबूत कंडीशन में पहुंच जाए। तो हम कह सकते हैं कि जो उद्यमिता का विकास होना बहुत ही रिलेवेंट है, या ये कार्यक्रम है बहुत ही प्रासंगिक है, और इसका होना ही जो है एक देश की आर्थिक व्यवस्था को सुदृढ़ करने में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है।
अब बात आती है कि उद्यमिता विकास कार्यक्रम की उपलब्धियाँ कौन-कौन सी उपलब्धियाँ हैं, बेनिफिट्स हम कह सकते हैं, या उनसे कौन-कौन से हमें उपलब्धियाँ प्राप्त हुई हैं। तो जो उपलब्धि है कुछ आपके स्क्रीन पर इस प्रकार है। जो पहली उपलब्धि है वो कहती है कि औद्योगिकरण में तेजी, है ना। तो इसकी वजह से क्या हुआ है कि विभिन्न उद्योगों में तेजी आई है, अलग-अलग प्रकार के उद्योगों की स्थापना हुई है, उनका विकास हुआ है, उनका विस्तार हुआ है, जिससे लोगों को क्या मिला है, स्वरोजगार की उपलब्धता, जो कि इसका दूसरा पॉइंट है। तो इन औद्योगिकरण में तेजी की वजह से क्या हुआ है कि रोजगार की संभावनाएं बढ़ी हैं और रोजगार लोगों को प्राप्त हुआ है, और इससे लोगों को क्या हुआ है, जीवन स्तर में सुधार आया है क्योंकि उनकी आय बढ़ी है।